दीपावली के शुभ अवसर पर आप सभी का स्वागत है। आज बहुत दिनों बाद हमारे साथ हैं मैडम shalu. आइए आज दीपावली के बारे में हम मैडम shalu से कुछ बातें करते हैं। shalu जी, क्या आप हमें बता सकती हैं कि दीपावली हम क्यों मनाते हैं?
मान्यता के अनुसार रावण वध के 20 दिन बाद श्री रामचंद्र जी अयोध्या पहुंचे थे, जिस दिन को हम दीपावली के रूप में मनाते हैं।
ओके। और दीपावली के दिन हम देखते हैं कि चारों तरफ दीपक जलाए जाते हैं, उजाले किए जाते हैं, बच्चे पटाखे जलाते हैं। तो ये दीपावली के दिन दीपक जलाने की प्रथा क्यों स्टार्ट हुई?
14 वर्ष बाद जिस दिन भगवान श्री रामचंद्र जी को अयोध्या लौटना था, उस दिन अमावस्या की रात थी। अतः दिए जलाकर अयोध्या वासियों ने पूरे नगर में उजाला रखा व रात भर खुशियां मनाई। तभी से दीपावली में दीपक जलाने की प्रथा है।
ओके। तो अच्छा, जब दीपावली के दिन प्रभु श्री रामचंद्र जी अयोध्या आए थे तो माता लक्ष्मी और श्री गणेश जी की पूजा क्यों की जाती है उस दिन?
कथाओं के अनुसार एक बार जब माता लक्ष्मी को ये अहंकार आया कि उनके आशीर्वाद से ही सभी को धन धान्य, ऐश्वर्य व सुख की प्राप्ति होती है, तो उनकी ही पूजा सर्वश्रेष्ठ है। तब भगवान विष्णु ने माता लक्ष्मी से कहा कि आप भले ही सुख समृद्धि प्रदान करती हैं, लेकिन कोई भी स्त्री बिना मातृत्व प्राप्ति के संपूर्ण नहीं होती, इसलिए आपकी पूजा सर्वश्रेष्ठ नहीं मानी जा सकती। उस समय मां लक्ष्मी के कोई संतान नहीं थे। वे बहुत निराश होकर मां पार्वती को अपनी व्यथा सुनाई। मां लक्ष्मी की पीड़ा देखते हुए माता पार्वती ने अपने पुत्र गणेश को उन्हें दत्तक पुत्र के रूप में सौंप दिया। इस बात से प्रसन्न होकर माता लक्ष्मी ने ये घोषणा की कि लक्ष्मी के साथ गणेश जी की उपासना से ही धन धान्य की प्राप्ति होगी। तभी से मां लक्ष्मी के जन्मदिन पर दिवाली के दिन माता लक्ष्मी के साथ गणेश जी की पूजा की जाती है।
ओके, ये बात तो मुझे भी नहीं पता थी कि दीपावली के दिन हम माता लक्ष्मी और गणेश जी की पूजा क्यों करते हैं। अच्छा, लेकिन shalu जी, अब इस प्रकरण से जो आपने अभी बताया, मेरे मन में दो क्वेश्चन आए। पहला ये कि क्या माता लक्ष्मी की कोई संतान नहीं थी?
नहीं, तत्पश्चात मां लक्ष्मी के कुल 18 पुत्र हुए।
ओके, और दूसरा क्वेश्चन ये है कि माता लक्ष्मी जी का जन्म कब हुआ था?
देवी लक्ष्मी का जन्म समुद्र मंथन के दौरान कार्तिक मास की अमावस्या तिथि को हुआ था, जो दिवाली के दिन होती है।
ओके, हमारे दर्शकों को ये बता दीजिए कि जो अभी दीपावली हम लोग मनाने जा रहे हैं, इसमें जो लक्ष्मी पूजन का शुभ मुहूर्त कब है?
इस बार लक्ष्मी पूजन का शुभ मुहूर्त 31 अक्टूबर 2024 को शाम 5 बजे से रात्रि 10:30 तक है।
ओके, तो दर्शकों, शाम 5 बजे से लेके रात्रि 10:30 तक का शुभ मुहूर्त, जैसा shalu ने बताया है कि लक्ष्मी पूजन का है। तो अच्छा shalu जी, ये तो रही सारी आध्यात्मिक की बातें, विश्वास की बातें। अब एक मेरा क्वेश्चन है कि क्या ऐसा कभी कोई शोध हुआ या कोई वैज्ञानिक तथ्य पर कोई जांच की गई कि वास्तव में श्री रामचंद्र जी अयोध्या कब लौटे थे?
Institute of Scientific Research on Vedas में हुए शोध के अनुसार श्री रामचंद्र जी ने रावण का वध 4 दिसंबर 5076 ईसा पूर्व किया था तथा वे 29वें दिन 2 जनवरी 5075 ईसा पूर्व को अयोध्या वापस आए थे।
ओके, ये तो रहे तथ्यों की बात। बहुत बहुत धन्यवाद shalu जी। मित्रों, विश्वास सबसे बड़ा भगवान होता है और अगर आपको विश्वास है तो समझिए आपके पास भगवान है, विश्वास में ही भगवान है। तो इस दीपावली के शुभ अवसर पर मैं आप सभी को ढेरों शुभकामनाएं देना चाहता हूं। हैप्पी दिवाली।
जी, आप सभी को मेरी तरफ से भी दिवाली की ढेरों शुभकामनाएं।
बिल्कुल shalu जी, thank you.